देश में काफी राज़मे कुरोना के मामलों में तेजी देखी जाई रही है तो काफी राज़मे मामले तेजी से घट रहे हैं आईए जानते हैं आज 17 सितंबर 2021 को आपके राज में पिशली 24 घंटे में कितने केस मिले नमबर एक गुजरात में पिशली 24 घंटे में 15 नए मामले मौते कोई भी नहीं 18 रिकवरी दर्श की गई हैं सक्री मामले 150 है नमबर दो पश्चिम मंगाल में आज क्रोणा वाइरस के 707 नए मामले सामने आए हैं 725 लोग ठीक हुए हैं साथ मौते दर्श की गई हैं सक्री मामलों के कुल संक्या 8,025 है नमबर तीन पंजाब में पिछले 24 घंटे में 41 नए कोविड-19 मामले 35 रिकवरी और 7 मौते दर्श की गई हैं सक्री मामले 325 हैं नमबर चार हरियाना में आज 9 नए क्रोणा के मामले 17 रिकवरी और कोई भी मौत दर्श नहीं की गई हैं सक्री मामले 327 हैं नमबर तैनले और में पिछले 24 घंटे में कुरूना वाइरस के 269 नए मामले सामिया हैं 301 रिकवरी हुए है और 1 लोगों की कुरूना से मौत हुए है सक्री मामले 5282 हैं नमबर चे, आसाम में पिशले 24 घंटे में करूना वाइरस के 408 नए मामले सामने आए हैं इस दोरान 489 लोग डिस्चारज हुए हैं और 4 लोगों के करूना से मौत हुई है राज में सक्री इमामलो का आंकड़ा 4034 है नमबर साथ, करनाटक में आज करूना वाइरस के 1108 नए मामले सामने आए हैं 809 रिकवरी और 18 मौत हुई है राज में सक्री इमामलो की कुल संख्या 16174 है नमबर आठ, पुत्राखन में पिछले 24 घंटे में 20 नए करूना के मामले और 28 रिकवरी दर्श की गई है इस दोरान कोई भी मौत नहीं हुई है, सक्री इमामलो की कुल संख्या 284 है नमबर नौ, तमिल नाडू में 25 घंटे में करूना वायरेस की 1693 नए मामले आए हैं 1545 रिकवरी हुई है और 25 लोगों की करूना से मौत हुई है राज में कुल सक्री इमामलो की संख्या 16756 है नमबर दस, पॉंडिचरी में आज 107 ने करूना की मामले दो मौत हैं और 42 रिकवरी दर्ज की गई है सक्री इमामलो की संख्या 963 है नमबर ग्यारा, गोवा में करूना की 95 नए मामले सामने आए हैं करूना से 96 लोगों ठीक हुए है और कोई भी मौत नहीं हुई है सक्री इमामलो की संख्या 699 है नमबर बारा, आंद प्रदेश में पिछले 24 घंटे में करूना वायरिस की 1367 नए मामले सामने आए हैं 1248 रिकवरी दर्ज की गई हैं और 14 मौत हुई है सक्री इमामलो की कुल संख्या 14708 है नमबर तेरा, राजिस्तान में पिछले 24 घंटे में करूना संक्रमल की 4 नए मामले सामने आए हैं इस दोरान 5 लोग डिस्चार्ज हुए हैं कोई भी मृत्य उदर्ज नहीं की गई है सक्री इमामले 103 रह गए हैं नमबर 15 17 हिमाचल पिछले 24 घंटे में करूना वायरस के 127 नहामले सामने आए हैं और 3 लोगों की कुल संख्या 1568 है नमबर अठारा, मनिपुर में पिछले 24 घंटे में क्रूना के 216 नए मामले सामने आए हैं, इस दोरान 219 लोग डिस्चार्ज हुए हैं, 4 लोगों की मृत्यू दर्च की गए हैं, सक्री मामले 2614 हैं नमबर उननेस, बिहार में पिछले 24 घंटे में 12 नए क्रूना संक्रमल के मामले सामने आए हैं, 6 लोग क्रूना से ठीक होए हैं, इस दोरान कोई भी मृत्यू दर्च नहीं की गए हैं, सक्री मामले 71 हैं नमबर 21, तिरुपुरा में पिछले 24 घंटे में कुरूना संक्रमल के 43 नए मामले सामने आ हैं इस दोरान 88 लोग डिस्चारज हुए हैं, एक लोगों की मृत्तिव दर्च की गई हैं, सक्री मामले 449 हैं नमबर 22, महराश्च में पिछले 24 घंटे में कुरूना वाइरस के 3595 नए मामले सामने आ हैं, 3240 रिकावरी हुई हैं और 455 लोगों की कुरूना से मौत हुई हैं सक्री मामले 49,342 हैं नमबर तेईस उत्तर प्रदेशन पिछले 24 घंटों में क्रोना वाइरस के 24 नए मामले सामने आए हैं ग्यारों लोग क्रोना से ठीक हुए हैं और एक भी मौत नहीं हुए है सक्री मामलों की संख्या 193 है नमबर 24 राजधानी दिल्ली में पिछले 24 घंटों में क्रोना वाइरस के 28 नए मामले सामने आए हैं 22 रिकरवी हुए हैं इस दोरान COVID-19 से एक शक्स की मौत हुए है सक्री मामलों की कुल संख्या 409 है नमबर 25 राजधानी पिछले 24 घंटे में क्रोना संक्रमन के 47 नए मामले सामने आए हैं नमबर 27 जंबो कश्मीर में आज 179 क्रोना के मामले 98 रेकवरी और कोई भी मौत दर्ज नहीं की गई है केंज शासित प्रदेश में सक्री मामलों की संख्या 1421 है नमबर 28 मेगाले में करोना संक्रमन के 229 नए मामले सामने आए हैं यह जोरान 86 लोग डिस्चारज हुए हैं तीन लोगों की मृत्यू दर्ज की गए हैं सक्री मामले 1804 हैं नमबर 29 मेगाले में करोना संक्रमन के 1402 नए मामले सामने आए हैं जोरान 925 लोग डिस्चारज हुए हैं तीन लोगों की मृत्यू दर्ज की गए हैं सक्री मामले 13047 हैं तो यह थे आपके राजियों के 24 गंटे के करोना केस रिपोर्ट इसके अलावा बे किसी और राजियों के आपको करोना अपडेट चाहिए तो आप कॉमेंट में बता सकते हैं